नमस्ते, आप सभी को स्वागत है एक नए वीडियो में। यह वीडियो उन स्टूडेंट के लिए है जो इस बार बोर्ड एग्जाम देने वाले हैं। तो प्लीज़ आप लोग एक बार इस वीडियो को जरूर देखिए, क्योंकि इस वीडियो में क्लास ट्वेल्थ का हिस्ट्री का vvi objective question बताऊंगा जो बार बार पूछा जाता है। तो प्लीज़ आप लोग एक बार इस क्लास को देखिए, काफ़ी मस्त क्लास होने वाला है। अगर वीडियो पसंद आएगा तो वीडियो को लाइक और नया तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा और आप यह प्रश्न जरूर जानिए और इसको जरूर याद कर लीजिए, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को, और वीडियो पसंद आएगा तो वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिएगा। फर्स्ट क्वेश्चन है, हड़प्पा सभ्यता किस युग की सभ्यता है? पूर्व पाषाण युग, नवपाषाण युग, लौह युग, कांस्य युग। देखिए यह भी क्वेश्चन बार बार पूछा जाता है और इसका आंसर होगा कांस्य युग, ठीक है। क्वेश्चन नंबर दो है, हड़प्पा सभ्यता के सबसे बड़ा नगर कौन है? हड़प्पा सभ्यता के सबसे बड़ा नगर कौन है? मोहनजोदड़ो, कालीबंगा, लोथल, रंगपुर। तो आपको पता है कि हड़प्पा सभ्यता के सबसे बड़ा नगर मोहनजोदड़ो है। कौन है? मोहनजोदड़ो हड़प्पा सभ्यता के सबसे बड़ा नगर है। प्लीज़ लाइक शेयर जरूर कर दीजिएगा। जो भी स्टूडेंट है, अगर क्लास ट्वेल्थ में है, अगर आपका भी हिस्ट्री सब्जेक्ट है तो प्लीज़ एक बार लाइक शेयर जरूर कर दीजिएगा, क्योंकि यह क्वेश्चन आपको एग्जाम के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण है। और इसी तरह के अगर वीडियो पाना चाहते हैं तो बेल आइकन भी प्रेस जरूर कर लीजिएगा, ठीक है। मोहनजोदड़ो जिसका खोज 1922 में किया था राखलदास बनर्जी ने, याद रखिएगा। यह सिंध में स्थित है। किस नदी के किनारे? तो सिंध नदी के किनारे, और जिला के नाम भी लड़कना है, ठीक है ना, लड़काना है शायद, हाँ लड़काने हैं। और प्रसिद्ध इंडिका की रचना किसने किया था? जो इंडिका पुस्तक है उसका रचना किसने किया था? और कौटिल्य, मेगास्थनीज, अल अलबेरूनी, इत्सिंग। तो आपको पता होना चाहिए जो प्रसिद्ध ग्रंथ इंडिका है उसका लेखक मेगास्थनीज है, ठीक है। और क्वेश्चन नंबर चार है, प्रयाग प्रशस्ति के लेखक कौन है? कालिदास, मानभट्ट, हरिसेन, पतंजलि। याद रखिएगा प्रयाग प्रशस्ति हरिसेन, ठीक है। और गुप्त के काल में कौन सा या चीनी यात्री भारत आया था? ह्वेन सांग, फरयान, इत्सिंग, वांग ह्वेन तसे। तो आपको पता होना चाहिए कि गुप्त के काल में कौन सी चीनी यात्री भारत आया था, वो है फयान, ठीक है। भारतीय इतिहास का कौन सा काल स्वर्ण काल के नाम से जाना जाता है? मौर्य काल, गुप्त काल, मुगल काल, अंग्रेज के काल। तो छठा के आपको ऑप्शन सही होगा ख, याद रखिएगा गुप्त काल, इसको हम स्वर्ण काल के नाम से भी जाना जाता है। महाभारत की रचना किस भाषा में हुई थी? और संस्कृत, पाली, प्राकृत, हिंदी। तो सात को याद रखिएगा महाभारत की रचना संस्कृत भाषा में हुई थी और जिसकी रचना वेद व्यास जी ने किए थे, ठीक है।
महात्मा बुद्ध को ज्ञान प्राप्ति कहाँ हुई थी? ये काफ़ी महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। लुम्बिनी में, बोधगया में, सारनाथ में, कुशीनगर। महात्मा बुद्ध जिसका अलग अलग नाम है, आप बचपन में इसको सिद्धार्थ कहा जाता था, इसको गौतम बुद्ध भी कहते हैं, इसको बुद्ध भी कहते हैं, इसको महात्मा बुद्ध भी कहते हैं। तो याद रखिएगा आठ का आपको आंसर ख सही होगा। इसका ज्ञान प्राप्ति बोधगया में हुआ था और जन्म की बात करें तो लुम्बिनी नेपाल में हुआ था। क्वेश्चन है नौ, श्वेतांबर किस वंश धर्म का शासक थे? यहाँ धर्म वंश नहीं होना चाहिए था, आपका क्वेश्चन रहता कि श्वेतांबर किस धर्म से है, ठीक है ना। तो याद रखिएगा यह जैन धर्म से था। किस धर्म से था? जैन धर्म से था। इसमें ऑप्शन भी नहीं है, तो याद रखिएगा जैन धर्म, श्वेतांबर दिगंबर जानते हैं वे जैन धर्म से है। अशोक किस वंश के शासक था? नंद वंश, मौर्य वंश, शैव वंश। तो याद रखिएगा अशोक ये मौर्य वंश के शासक था, ठीक है ना। ऑप्शन ख सही होगा। अकबरनामा की रचना किसने किया था? अकबरनामा ग्यारह क्वेश्चन है, अमीर खुसरो, अली बिरूनी, इब्न बतूता, अब्दुल फजल। तो ग्यारह के आंसर सही होगा ऑप्शन घ अब्दुल फजल यानी डी। पानीपत की प्रथम युद्ध किस वर्ष हुई थी? पंद्रह सौ नब्बे, पंद्रह सौ छब्बीस, पंद्रह सौ छप्पन, सत्रह सौ इकसठ। तो बारह के याद रखिएगा पानीपत की प्रथम लड़ाई पंद्रह सौ छब्बीस में हुई थी, ठीक है। भारत का अंतिम मुगल शासक कौन था? शाहजहां, औरंगजेब, बहादुर शाह और बहादुर शाह जफर। याद रखिएगा अंतिम मुगल शाह जो थे शासक वो बहादुर शाह जफर था, ठीक है। इब्न बतूता किस देश के यात्री था? मोरक्को, मिस्र, तुर्की, ईरान। इब्न बतूता तो चौदह के आंसर आपको सही होगा, ये मोरक्को का यात्री था, ठीक है। विजयनगर का महत्तम शासक कौन था? वीर नरसिंह, कृष्णदेव राय, अच्युत राय, सादी सादीश्वर राय। तो पंद्रह के आपको आंसर सही होगा, याद रखिएगा वह महानतम शासक थे जिनका नाम है कृष्णदेव राय। गोपुरम का संबंध है गाय से, नगर से, व्यापार से, मंदिर से। तो सोलह के आंसर सही होगा आपको। जो गोपुरम, गोपुरम का संबंध किससे था? तो याद रखिएगा इसका संबंध है मंदिरों से, ठीक है। क्वेश्चन नंबर सत्रह है वीरशैव, वीरशैव यानी लिंगायत आंदोलन का जनक कौन था? कबीर, गुरु नानक, बसवन्ना, कराईकल। तो सत्रह के आंसर सही होगा ऑप्शन नंबर ग बसवन्ना, ठीक है। ख्वाजी ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती का दरगाह कहाँ स्थित है? तो अठारह के आपको पता है कि पढ़े होंगे, ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती का दरगाह अजमेर में स्थित है। उन्नीस है ताजमहल का निर्माण किसने किया था? अकबर, जहांगीर, औरंगजेब, शाहजहां। तो उन्नीस के आपको घ आंसर सही होगा जहांगीर, ठीक है।
आपको क्या है, सॉरी, ताजमहल का निर्माण शाहजहां ने किया था। ऑप्शन घ सही होगा, हम ख टिक लगा दिए हैं। और दिल्ली से दौलताबाद किस शासक ने अपनी राजधानी परिवर्तित की थी? बलबन, मोहम्मद बिन तुगलक, अलाउद्दीन खिलजी, अकबर। तो 20 का आपको आंसर सही होगा ऑप्शन नंबर ख, मोहम्मद बिन तुगलक। गांधी जी ने असहयोग आंदोलन किस वर्ष आरंभ किया था? आरंभ की बात है तो याद रखिएगा 1920 में, और 1922 में ये खत्म हो गया था। चौरी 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 चौरा जब हत्याकांड हुआ था उसके बाद इसको समाप्त कर दिया गया था, वापस ले लिया था गांधी जी। उसके बाद बहुत जगह इसको विरोध भी किया था, इसके चलते गांधी जी को। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना कब हुई थी? तो याद रखिएगा भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना 1885 में मुंबई में हुई थी, ये भी याद रखिएगा, ठीक है ना। बंगाल का विभाजन कब हुआ था? तेईस का आपको आंसर सही होगा कि बंगाल का विभाजन की बात करें तो कब हुआ था? 1905 में, 1906 में, 1911 में, 1914 में। याद रखिएगा 1905 में, ठीक है। और 24 है, इंडियन नेशनल आर्मी का गठन किसने किया था? 24 का आंसर सही होगा Indian national, Indian National Army का गठन किसने किया था? तो 24 का आंसर सही होगा ऑप्शन नंबर ग, सुभाष चंद्र बोस जी ने। पच्चीस है, भारत किस वर्ष गणतंत्र हुआ था? तो आप सभी जानते हैं कि भारत किस वर्ष गणतंत्र हुआ था। ये क्वेश्चन कोई बताने की जरूरत नहीं है, अगर ट्वेल्थ का स्टूडेंट है तो आपको पता होगा कि हमारा देश गणतंत्र कब हुआ था। तो आपका इसका आंसर सही होगा 1950 में। कंफ्यूज मत होइएगा, स्वतंत्र रहता तो उन्नीस सौ सैंतालीस में रहते और गणतंत्र 1950 में, क्योंकि इसी दिन हमारा देश में संविधान लागू हुआ था। कब? 26 जनवरी 1950 को। तो मुझे उम्मीद है कि यह वीडियो आपको पसंद आया होगा, और पसंद आया तो वीडियो के लाइक और नए तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद।